जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे। चलिए आज उत्तर प्रदेश सब इंस्पेक्टर की हिंदी प्रैक्टिस सेट जो कि पार्ट वन है, इसमें सभी तरह के प्रश्न शामिल किए गए हैं। यह यूपी सब इंस्पेक्टर एवं UP TET के लिए भी इम्पोर्टेंट है। तो वीडियो आप लोग पूरा देखा करिए, पूरा वीडियो आप लोग देखेंगे तो ज़्यादा बेनिफिट होगा। तो चलिए चलते हैं पहले प्रश्न की तरफ। तो पहला प्रश्न है, लिपि चिन्हों के क्रमबद्ध समूह को क्या कहते हैं? लिपि चिन्हों के क्रमबद्ध समूह को क्या कहते हैं? अक्षर, वर्ण, वर्ण समूह या वर्णमाला। तो बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? लिपि चिन्हों के क्रमबद्ध क्रमबद्ध समूह को क्या कहते हैं? अक्षर, वर्ण, वर्ण समूह या वर्णमाला। तो इसका सही आंसर क्या होगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा वर्णमाला। लिपि चिन्हों के क्रमबद्ध समूह को क्या कहते हैं? वर्णमाला कहते हैं। अगर बात करें भाषा की सबसे छोटी इकाई, तो सबसे छोटी इकाई क्या होती है? वह होती है ध्वनि। सबसे छोटी इकाई क्या होती है? ध्वनि होती है। और इसी ध्वनि को क्या कहते हैं? इसी ध्वनि को कहते हैं वर्ण। इसी ध्वनि को क्या कहते हैं? वर्ण कहते हैं। और वर्णों के व्यवस्थित समूह को वर्णमाला कहा जाता है। और बात करें अगर लेखन के आधार पर कुल कितने वर्ण होते हैं, तो लेखन के आधार पर कुल बावन वर्ण होते हैं। चलिए अगला प्रश्न है, ऐसी कौन सी दो मात्राएं हैं जिनका प्रयोग तो किया जाता है किंतु उनका समावेश स्वर में नहीं किया जाता है? बड़ा आ, छोटी ई, अंक, अह, री, उ या इनमें से कोई नहीं। तो ऐसी कौन सी दो मात्राएं हैं जिनका प्रयोग तो किया जाता है किंतु उनका समावेश स्वर में नहीं किया जाता है? तो कौन सी हैं? वह हैं अंक और अह। ये दो मात्राएं हैं जिनका प्रयोग तो किया जाता है लेकिन समावेश स्वर में नहीं किया जाता है। ये दोनों क्या हैं? ये दोनों अयोगवाह हैं। क्या है ये? अयोगवाह हैं। अगर अंक वह क्या है? अयोगवाह हैं। चलिए अगला प्रश्न है, संस्कृत से हिंदी में प्रयुक्त मूल शब्द से वर्तमान स्थायी तद्भव रूप तक पहुंचने के मध्य में संस्कृत के अशुद्ध या टूटे फूटे स्वरूप में प्रयुक्त होने वाले शब्द क्या कहलाते हैं? तत्सम, विदेशी, देशज या अर्ध तत्सम। तो बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर हो जाएगा अर्ध तत्सम। संस्कृत से हिंदी में प्रयुक्त मूल शब्द से वर्तमान स्थायी तद्भव रूप तक पहुंचने के मध्य में संस्कृत के अशुद्ध या टूटे फूटे स्वरूप में प्रयुक्त होने वाले क्या कहलाते हैं? वो कहलाते हैं अर्ध तत्सम। चलिए अगला प्रश्न है, शब्द प्रकार के आधार पर मनुष्यता शब्दों का कौन सा भेद है? गुणवाचक विशेषण, जातिवाचक विशेषण, भाववाचक विशेषण या इनमें से कोई नहीं। तो बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? मनुष्यता शब्दों का कौन सा भेद है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा भाववाचक संज्ञा। मनुष्यता कौन सी संज्ञा है? वह है भाववाचक संज्ञा। जो शब्द पदार्थों की अवस्था, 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 गुण, दोष, गुण दोष, धर्म, दशा, दशा, यह सब अगर बता रहा है या बोध करा रहा है तो ऐसे शब्द क्या कहलाते हैं? भाववाचक संज्ञा कहलाते हैं। चलिए अगला प्रश्न है, इंद्रियों को जीत लिया हो जिसने, इंद्रियों को जीत लिया हो जिसने, वाक्यांश के लिए सही विकल्प का चयन कीजिए। इंद्रजीत, इंद्र, जितेंद्री या इंद्रपति। तो बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा जितेंद्री। इंद्रियों को जीत लिया हो जिसने, उसे क्या कहा जाता है? उसे कहा जाता है जितेंद्रिय। चलिए अगला प्रश्न है, से अलगाव, से अलगाव किस विभक्ति का बोधक चिन्ह है? से अलगाव किस विभक्ति का बोधक चिन्ह है? संप्रदान, कर्म, अधिकरण या अपादान। तो बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा अपादान। बात करें कर्ता, तो कर्ता कारक के साथ क्या आता है? कर्ता कारक के साथ आता है ने, और कर्म के साथ, कर्म के साथ आता है को, और करण के साथ, करण के साथ आता है से या के साथ, के साथ या के द्वारा, के द्वारा। बात करें अगर करण हो गया संप्रदान, संप्रदान की बात करें तो संप्रदान में के लिए, के लिए या को। और अपादान बात करें तो अपादान से किसके अर्थ में? अलग होने के अर्थ में बात करें। अगर बात करें संबंध, तो संबंध, संबंध उसमें क्या आता है? का, के, की, रा, रा, रे और री। बात करें, अब बात करें अगर अधिकरण, तो अधिकरण में आता है, अधिकरण में आता है में और पर। और उसके बाद बात करें संबोधन, तो संबोधन में आता है हे, हे, अरे, हे, अरे और ओ। चलिए अगला प्रश्न है, तन शब्द, तन शब्द का लिंग निर्धारण कीजिए। तन कौन सा लिंग है? पुल्लिंग, स्त्रीलिंग, उभयलिंग या नपुंसकलिंग? तो बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? तो तन क्या है? वह है पुल्लिंग। तन क्या है? वह है पुल्लिंग। जिन संज्ञा शब्दों में से यथार्थ या कल्पित पुरुष तत्व का बोध हो उन्हें क्या कहा जाता है? पुल्लिंग कहा जाता है। चलिए अगला प्रश्न है, उत्तम पुरुष सर्वनाम के किस भेद का एक प्रकार है? निजवाचक, पुरुषवाचक, संबंधवाचक या निश्चयवाचक? उत्तम पुरुष सर्वनाम के किस भेद का एक प्रकार है? तो बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा पुरुषवाचक। पुरुषवाचक जो सर्वनाम पुरुषों यानी स्त्री या पुरुष के नाम के स्थान पर प्रयोग किए जाते हैं उन्हें क्या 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 कहा जाता है? उन्हें कहा जाता है पुरुषवाचक सर्वनाम। अगर इसकी बात करा जाए तो उत्तम में, उत्तम पुरुष में, उत्तम पुरुष में क्या आता है? उत्तम पुरुष, उत्तम पुरुष में क्या आता है? उसमें आता है मैं और हम। अगर बात करें मध्यम पुरुष में, मध्यम पुरुष में तो मध्यम पुरुष में आता है तू, तुम और आप। अब अगर अन्य पुरुष की बात किया जाए तो अन्य पुरुष में क्या आएगा? यह, ये, वह और वे। चलिए अगला प्रश्न है, कंचन, कंचन एक कृशांगनी युवती है। कंचन एक कृशांगनी युवती है, इस वाक्य में कौन सी अशुद्धि है? शब्द चयन संबंधी अशुद्धि, वर्तनीगत अशुद्धि, व्याकरण की अशुद्धि या शब्द निर्माण की अशुद्धि? तो बताइए कंचन एक कृशांगनी युवती है, तो इसका सही आंसर क्या होगा? तो इसका सही सही आंसर हो जाएगा शब्द चयन अशुद्धि। शब्द चयन अशुद्धि इसमें दिया गया है। अगर बात करें तो इसका कंचन एक कृशांगनी युवती न होके कंचन कृशांगनी युवती है। चलिए अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा अनौपचारिक पत्र का उदाहरण है? मोहल्ले में बिजली की समस्या के लिए जिलाधिकारी को लिखा गया पत्र, बहन के विवाह में शामिल किया गया शामिल होने के लिए मित्र को लिखा गया पत्र, गांव में पुस्तकालय खुलवाने हेतु जिला परिषद के अध्यक्ष को लिखा गया पत्र या प्रधानाचार्य को दो दिन के अवकाश के लिए प्रार्थना पत्र। तो बताइए इसमें अनौपचारिक पत्र का उदाहरण कौन सा है? तो अनौपचारिक पत्र का उदाहरण है बी नंबर, बहन के विवाह में शामिल होने के लिए मित्र को लिखा गया पत्र। अनौपचारिक पत्र एक ऐसा पत्र होता है जिसे निजी जीवन से जुड़े लोग जैसे परिवार के सदस्यों, रिश्तेदारों और मित्रों के लिए लिखा जाता है। ऐसे पत्र अनौपचारिक पत्र कहलाते हैं। इसलिए बहन को बहन के विवाह में शामिल होने के लिए लिखा गया पत्र अनौपचारिक पत्र है। चलिए अगला प्रश्न है, हिंदी भाषा में ह्रस्व स्वरों की संख्या कितनी है? ह्रस्व स्वरों की संख्या पूछी जा रही है। हिंदी भाषा में ह्रस्व स्वरों की संख्या कितनी है? तो ह्रस्व स्वरों की संख्या कितनी होती है? वो होती है चार। कौन कौन होती है? तो होती है छोटी, छोटा अ, छोटी ई, छोटा उ और री, ये ह्रस्व स्वर। अब अगर दीर्घ स्वर कितने होते हैं? तो दीर्घ स्वर होते हैं दीर्घ स्वर, दीर्घ स्वर होते हैं बड़ा आ, बड़ी ई, बड़ा उ और ए, ऐ, ओ और औ, यानी कुल टोटल सात होते हैं क्या? दीर्घ स्वर। और चार होते हैं ह्रस्व स्वर। तो इसका इसमें पूछा गया ह्रस्व स्वर, तो इसका सही आंसर हो जाएगा चार। चलिए अगला प्रश्न है, तो जो लोग चैनल पर नए हो प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए एवं शेयर भी कर दीजिए। और जो लोग सब्सक्राइब किए हैं वो लोग भी प्लीज़ एक बार वीडियो को जरूर शेयर कर दीजिए और आप लोग शेयर जरूर करिए, वीडियो आप लोग पूरा देखा करिए। चलिए अगला प्रश्न है, जिन सामासिक शब्दों में पहला पद संख्या को व्यक्त करने वाला विशेषण होता है वे शब्द कहलाते हैं। द्वंद्व समास, द्विगु समास, बहुव्रीहि समास या अव्ययी भाव समास। जिन सामासिक शब्दों में पहला पद संख्या को व्यक्त करने वाला विशेषण होता है तो ये शब्द क्या कहलाते हैं? तो बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा द्विगु समास। वह समास जिसमें पूर्व पद संख्यावाचक विशेषण हो द्विगु समास कहलाता है। चलिए अगला प्रश्न है, सुहावना लिखाई व छलिया में निहित प्रत्यय के लिए सही विकल्प का चयन कीजिए। अवना, खाई या, या वना, आई या, या आवना, बड़ी ई या, या आवना, आई या। तो इसका सही आंसर क्या होगा बताइए आप लोग। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आवना, आई या, यानी सुहावना में आवना प्रत्यय है, लिखाई में आई प्रत्यय है और छलिया में या प्रत्यय लगा हुआ है। चलिए अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा तत्सम है? इसमें कौन सा तत्सम शब्द है? माँ, मछली, केला, अमूल्य। तो बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा डी नंबर, अमूल्य। अमूल्य तत्सम शब्द है। अगर माँ की बात करें तो माँ का तत्सम क्या होता है? माता होता है। अगर मछली की बात करें तो मछली के तत्सम क्या होता है? मत्स्य होता है। और केला की बात करें तो केला का तत्सम क्या होता है? कदली होता है। और अमूल्य, अमूल्य जो कि तत्सम है, इसका तद्भव अगर बात करें तो तद्भव इसका क्या होता है? इसका तद्भव होता है अमोल। चलिए अगला प्रश्न है, जो शब्द संस्कृत भाषा में उत्पन्न या विकसित हुए हैं वे क्या कहलाते हैं? तत्सम, तद्भव, अर्ध तत्सम या देशज। जो शब्द संस्कृत भाषा में उत्पन्न या विकसित हुए हैं वे क्या कहलाते हैं? तो बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ए नंबर। चलिए अगला प्रश्न है, व्युत्पत्ति के आधार पर किलकिल कौन सा शब्द है? देशज, तद्भव, अर्ध तत्सम या इनमें से कोई नहीं। तो बताइए व्युत्पत्ति के आधार पर किलकिल कौन सा शब्द है? तो इसका सही आंसर क्या होगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ए नंबर, यानी देशज। वे शब्द जिसकी उत्पत्ति का मूल पता न हो परंतु वे प्रचलन में हों तो ऐसे शब्द क्या कहलाते हैं? देशज शब्द कहलाते हैं। जैसे किलकिल हो गया, कटोरा हो गया, कटोरा हो गया, लोटा हो गया, ठेठ हो गया इत्यादि। चलिए अगला प्रश्न है, अलमारी कौन सी शब्द सॉरी अलमारी कौन सी भाषा का शब्द है? फारसी, पुर्तगाली, अरबी, संस्कृत। तो बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? तो अलमारी कौन सी भाषा का शब्द है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा पुर्तगाली। अलमारी पुर्तगाली भाषा का शब्द है। चलिए अगला प्रश्न है, जिन शब्दों का प्रयोग वाक्य को श्रव्य भावार्थ और बल प्रदान करने के लिए होता है लेकिन वे वाक्य के अंग नहीं होते, क्या कहलाते हैं? जिन शब्दों का वाक्य वाक्य जिन शब्दों का प्रयोग वाक्य को श्रव्य भावार्थ और बल प्रदान करने के लिए होता है लेकिन वे वाक्य के अंग नहीं होते, क्या कहलाते हैं? यौगिक, मौलिक या ए और बी दोनों या निपात। तो बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा निपात। जिन शब्दों का प्रयोग वाक्य को श्रव्य भावार्थ और किसी भी बात पर अतिरिक्त भार देने के लिए प्रयोग किया जाता है, ऐसे वाक्य क्या कहलाते हैं? निपात। चलिए ऐसे शब्द क्या कहलाते हैं? निपात कहलाते हैं। दिए गए विकल्पों में शुद्ध शब्द का चयन कीजिए। मूल्यवान, क्लिष्ट, ब्रह्म, पृथक। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर हो जाएगा पृथक। ये शुद्ध है, बाकी सब अशुद्ध हैं। अगर मूल्यवान की बात करें तो मूल्यवान में म में बड़ा उक मात्रा होगा, मूल्यवान ऐसे लिखा जाएगा। और क्लिष्ट की बात करें तो क्लिष्ट ऐसे नहीं लिखा जाता, क्लिष्ट लिखा जाएगा छोटी की ल, स, आधा स और ट, क्लिष्ट होता है। अब ब्रह्म की बात किए तो ब्रह्म, ब्रह्म, ब्रह्म ऐसे लिखा जाएगा। चलिए अगला प्रश्न है, दिए गए विकल्पों में से वह शब्द चुनिए जिसका प्रयोग सदा एक वचन में होता है। कक्षा, आंसू, प्राण, प्रत्येक। तो दिए गए विकल्पों में सब वह शब्द चुनिए जिसका प्रयोग सदा एक वचन में प्रयोग होता है। तो बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा प्रत्येक। प्रत्येक हमेशा एक वचन में प्रयोग किया जाता है। चलिए अगला प्रश्न है, वाक्यों का वर्गीकरण कितने आधार पर किया गया है? दो, चार, आठ, तीन। तो वाक्यों का वर्गीकरण कितने आधार पर किया गया है? तो इसका किया गया है दो। दो आधार पर किया गया है। कौन किस कौन कौन से आधार पे? तो पहला होगा रचना के आधार पर, रचना के आधार पर, रचना के आधार पर। और दूसरा अगर बात करें तो अर्थ के आधार पर, अर्थ के आधार पर किया गया है। चलिए अगला प्रश्न है, वे वाक्य सरल वाक्य कहलाते हैं जिनमें एक से अधिक प्रधान उपवाक्य हों, एक साधारण और दूसरा आश्रित उपवाक्य हो, और एक ही उद्देश्य और एक ही विधेय हो, या आश्रित उपवाक्य समुच्चय बोधक अव्यय से जुड़े हो। तो बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा एक ही उद्देश्य और एक ही विधेय हो। तो ऐसे वाक्य क्या कहलाते हैं? सरल वाक्य कहलाते हैं। एक ही उद्देश्य और एक ही विधेय हो। जैसे अगर हम बोल दें रोहन, रोहन खेलता है, रोहन खेलता है, इसमें उद्देश्य क्या है? रोहन, और विधेय क्या है? खेलता। यानी यह क्या है? एक सरल वाक्य है। तो एक ही उद्देश्य और एक ही विधेय हो तो ऐसे वाक्य सरल वाक्य कहलाते हैं। चलिए अगला प्रश्न है, प्रत्येक वर्ण का दूसरा और चौथा वर्ण क्या कहलाता है? महाप्राण व्यंजन, अल्प प्राण व्यंजन, अनुनासिक व्यंजन या इनमें से कोई नहीं। तो बताइए प्रत्येक वर्ग का दूसरा और चौथा वर्ण क्या कहलाता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा महाप्राण व्यंजन। ऐसे व्यंजन जिनको बोलने में अधिक प्रयत्न करना पड़ता है और बोलते समय मुख से अधिक आवाज निकलती है तो उन्हें क्या कहा जाता है? महाप्राण व्यंजन कहा जाता है। प्रत्येक वर्ण का दूसरा, चौथा तथा समस्त वर्ण महा उष्म जो वर्ण होते हैं, उष्म, उष्म वर्ण, वो भी क्या कहलाते हैं? वो भी कहलाते हैं महाप्राण। चलिए अब उष्म कौन कौन होते हैं? वो होते हैं स, स और स और ह, ये होते हैं। यानी ये होता है तालु स, ये होता है मूर्धा स और ये होता है दंत स और ह। ये भी उष्म व्यंजन है और ये भी उष्म व्यंजन महाप्राण, महाप्राण व्यंजन कहलाते हैं। चलिए अगला प्रश्न है, उच्चारण की दृष्टि से संबल ध्वनि का कौन सा वर्गीकरण है? संप्रति, संप्रक्त ध्वनि, युग्मक ध्वनि, संयुक्त ध्वनि या द्वित्व ध्वनि? तो बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा संप्रक्ति ध्वनि। चलिए अगला प्रश्न है, विपत धनजाल बराबर विपजाल में कौन सी संधि है? स्वर संधि, व्यंजन संधि, वृद्ध संधि या गुण संधि? तो बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? तो विपत धन विपत धन जाल, विपत धन जाल इक्वल या बराबर विपजाल में कौन संधि है? तो इसमें संधि है, इसमें कौन संधि है? तो इसमें संधि है व्यंजन संधि। विपत यानी बि, और लास्ट में देखो त आया है और ज आया है, तो दोनों मिला के विपजाल बन गया। तो ये कौन संधि है? तो यह संधि है व्यंजन संधि। व्यंजन का स्वर या व्यंजन के साथ मेल होने पर जो परिवर्तन होता है उसे क्या कहते हैं? व्यंजन संधि कहते हैं। चलिए अगला प्रश्न है, दुरात्मा में कौन सा उपसर्ग है? दुरात्मा में कौन सा उपसर्ग है? दूर, दूर, दुरा या दुष? तो बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? दुरात्मा में कौन सा उपसर्ग है? तो दुरात्मा में दुरा उपसर्ग है, यानी ऑप्शन सी सही होगा। चलिए अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस वाक्य में परिमाणवाचक क्रिया विशेषण है? इस बार बारिश में बहुत ओले पड़े, यह लड़की सुंदर है, मैदान हरा भरा है, तुम अच्छे खिलाड़ी हो। तो बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा इस बार बारिश में बहुत ओले पड़े, परिमाण बहुत ओले पड़े, यानी इस वाक्य में इस बारिश में इस बार बारिश में बहुत ओले पड़े, यह परिमाणवाचक क्रिया विशेषण है। चलिए अगला प्रश्न है, मनोभावों को प्रकट करने वाले अविकारी शब्द जिनका वाक्य में कोई संबंध नहीं रहता क्या कहलाते हैं? विकल्प बोधक अव्यय, समुच्चय बोधक अव्यय, विस्मयादि बोधक अव्यय या अनुबद्ध बोधक अव्यय। तो बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा विकल्प बोधक अव्यय। चलिए अगला प्रश्न है, वे भ्रष्टाचार के प्रबल विरोधी थे, इस वाक्य में सर्वनाम का कौन सा प्रकार है? संबंधवाचक सर्वनाम, निश्चयवाचक सर्वनाम, निजवाचक सर्वनाम। यहाँ निजवाचक होगा, निज, निजवाचक, निजवाचक सर्वनाम या पुरुषवाचक सर्वनाम। तो बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? वे भ्रष्टाचार के प्रबल विरोधी थे, तो इसका सही आंसर क्या होगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा निजवाचक सर्वनाम। निजवाचक सर्वनाम इसका सही आंसर होगा। चलिए अगला प्रश्न है, नलिनी, कैरव और चंद्रप्रिया किसके पर्यायवाची शब्द हैं? कौमुदी, सौदामिनी, कुमुदनी या कुमुदकला। तो बताइए इसका सही आंसर क्या होगा?
तो इसका सही आंसर क्या होगा? नलिनी, कैरव, एक मिनट फिर से प्रश्न पीछे करें तो, वीर भ्रष्टाचार के प्रबल विरोधी थे, इस वाक्य में सर्वनाम का कौन सा प्रकार है? तो इसका सही आंसर क्या होगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा पुरुषवाचक सर्वनाम। इसका सही आंसर क्या होगा? पुरुषवाचक सर्वनाम। जिन सर्वनाम शब्दों का प्रयोग वक्ता द्वारा खुद के लिए या दूसरों के लिए किया जाता है उन्हें क्या कहते हैं? पुरुषवाचक सर्वनाम कहते हैं। चलिए अगला प्रश्न है, नलिनी, कैरव, चंद्रप्रिया किसके पर्यायवाची शब्द हैं? तो बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा कुमुदनी। कुमुदनी के पर्यायवाची शब्द हैं। चलिए अगला प्रश्न है, शब्द युग्म यदा कदा, यदा कदा का सही अर्थ युग्म का चयन कीजिए। जब तब, कब तब, जब कब या कब जब। तो बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? यदा कदा। तो यदा कदा का सही आंसर क्या होगा? जब तब, कब तब, जब कब या कब जब। तो इसका सही आंसर क्या होगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा जब और कब। यदा मीन्स होता है जब और कदा मीन्स होता है जब। जब मतलब यदा और कब, कब यानी यदा मीन्स जब और कदा मीन्स कब। चलिए अगला प्रश्न है, नियत और नियत शब्द का सही अर्थ भेद का चयन कीजिए। इरादा, भाग्य, इरादा, निश्चित, निश्चित इरादा या भाग्य या निश्चित। तो बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा निश्चित इरादा या नियत, यानी नियत इसका मतलब निश्चित हुआ और नियत अगर बड़ी नहीं आ गया तो इसका मतलब क्या हुआ? इरादा। तो चलिए आज के प्रश्न यही थे। तो अगर वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर तथा सब्सक्राइब जरूर करिए। पूरा वीडियो देखने के लिए आप लोगों को धन्यवाद।